shaft alignment करने के लिए दो तो प्रोसेस मोस्ट प्रोबेबली यूज होते हैं इंडिया में। सबसे पहला रहता है Rim and Face Method और दूसरा जो रहता है रिवर्स dial मेथड। आज के इस वीडियो में हम लोग बेसिक में बात करेंगे Rim and Face Method जो रहता है अलाइनमेंट का, उसको बेसिक में कैसे किया जाता है और उसके लिए कौन कौन से इक्विपमेंट चाहिए होता है। तो चलिए जल्दी से करते हैं आज के इस वीडियो को शुरू। अगर आप ऐसे ही बहुत सारे वीडियो इंडस्ट्री रिलेटेड देखना चाहते हैं या तो जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए। तो जल्दी जल्दी से करते हैं इस वीडियो को शुरू। सबसे पहले जो कंपोनेंट हमको चाहिए Rim and Face में अलाइनमेंट करने के लिए वो रहता है dial indicator. उसके बाद हम लोग को चाहिए रहता है dial indicator को होल्ड करने के लिए क्लैम्प। उसके बाद हम लोग को चाहिए होता है कॉपलिंग, जिन दो कॉपलिंग के ऊपर में हम लोग अलाइनमेंट करेंगे। उसके बाद हम लोग को चाहिए होगा फीलर गेज। फीलर गेज की हेल्प से हम लोग कॉपलिंग के बीच में गैप चेक करेंगे। और उसके बाद हम लोग को चाहिए होगा कुछ रेंच जिससे हम लोग बोल्ट को टाइट करेंगे और कुछ सिम जिसके हेल्प से हम लोग पैकिंग को देंगे। सबसे पहले RAM rim and face method में आपका जो dial indicator रहता है उसको सेट करने के लिए हम लोग को दो ठो dial indicator और दो ठो स्टैंड चाहिए होंगे। सबसे पहला जो dial indicator यूज किया जाता है उसको सेट किया जाता है रेम के टॉप में, और दूसरा एक dial indicator चाहिए होगा उसके रहते रीडिंग लेने के लिए कपलिंग रहता है उसके फेस में, उसको सेट किया जाता है कपलिंग के फेस में। एक बार आपका दो दो ठो कपलिंग सेट हो गया, उसके बाद शाफ्ट को मूवमेंट किया जाता है और रीडिंग लिया जाता है जीरो डिग्री में, 90 डिग्री में, 180 डिग्री और 270 डिग्री में। ये जो रीडिंग लिया जाता है एट ए टाइम दोनों जगह में लिया जाता है, Rim में भी रीडिंग लिया जाता है और फेस में भी रीडिंग लिया जाता है। आप Rim में जो रीडिंग लेंगे वो आपको क्या बताएगा, वो आपको पैरेलल offset बताएगा। और आपका जो फेस में रीडिंग लिया जाएगा वो आपको क्या बताएगा, वो आपका angular misalignment बताएगा। एक बार आपका रीडिंग कंप्लीट हो गया तो उसके बाद आपको Adjust किया जाता है। Adjust कैसे किया जाता है, आपको Adjust करने के लिए सिम यूज किया जाता है। सिम देके आप जो Adjust करेंगे उसमें क्या होगा, मशीन का हाइट बढ़ेगा, उससे आप vertical alignment कर पाएंगे। उसके अलावा आपके जो मोटर रहता है उसमें मूवेबल पार्ट रहता है, इसलिए वहाँ पर जैक बोल्ट यूज किया जाता है। जैक बोल्ट को यूज करके आप मोटर को मूवमेंट कर सकते हैं, राइट या तो लेफ्ट ले सकते हैं। उसको यूज करके आप horizontal alignment कर पाएंगे। तो इस तरह से हम लोग का जो rim and face alignment method रहता है इसको किया जाता है। मैं उम्मीद करता हूँ आज के इस वीडियो को कुछ आप बेसिक में जानकारी मिल गया होगा। Rim and face method alignment करने के लिए आपको कौन कौन सा इक्विपमेंट चाहिए और इसका जो फंक्शन रहता है ये कैसे किया जाता है। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा ही पसंद आया या तो आप लोगों ने इस वीडियो से कुछ भी नहीं सीखा तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए।